नमस्कार, मैं नमिता दीक्षित और आप देख रहे हैं punjab kesari dot. SDM Jyoti Maurya और उनके पति आलोक मौर्य का विवाद अब एक नया मोड़ में आ गया है। बता दें, आलोक ने पत्नी पर लगाए आरोप वापस ले लिए हैं। हालांकि उन्होंने इसकी कोई वजह नहीं बताई है। दरअसल सोमवार को आलोक जांच कमेटी के सामने ज्योति मौर्य के खिलाफ साक्ष्य पेश पहुंचे थे और वो आयुक्त अमृतपाल बिंद के सामने हुए जांच कमेटी के बाद करीब आधे घंटे तक उन्होंने मौजूद रहे। उन्होंने जांच कमेटी पर लिखित प्रार्थना पत्र देकर शिकायत वापस लेने का प्रस्ताव रखा। आलोक ने कहा कि मैं सोच समझकर शिकायत वापस ले रहा हूं। उनके इस फैसले से ज्योति मौर्य को बड़ी राहत मिली है। अब जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट कमीशन प्रयागराज को भेजी है। इसके बाद प्रशासन यह तय करेगा कि मामले की जांच करनी है या नहीं। बता दें, आलोक ने पीसीएस अधिकारी ज्योति मौर्य पर भ्रष्टाचार की शिकायत प्रशासन को की थी। आलोक ने कहा कि पीसीएस अफसर बनने के बाद उन्होंने करोड़ों की संपत्ति अर्जित करी है। साथ ही अपनी पत्नी पर होमगार्ड के मनीष दुबे के साथ गैर संबंध बनाने का आरोप लगाया था। अभी के लिए केवल इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें punjab kesari डॉट।